Hello everyone, I welcome you to the Defence Officers Academy's YouTube channel. और आज जिस खास इन्फॉर्मेशन के साथ हम आपके साथ जुड़े हैं ये है sainik school GHORAKHAL और उससे जुड़ी कट ऑफ के बारे में, जो कि सिक्स और नाइन्थ क्लास की हम आपके साथ शेयर करेंगे। ये जो कट ऑफ है इसका एस्टिमेशन हम पिछले साल की कट ऑफ के हिसाब से करेंगे, ठीक है। तो उस लिहाज से कई सारे बच्चे हैं जो हमसे पूछते हैं sainik school GHORAKHAL की ख़ास तौर पर क्या कट ऑफ रहने वाली है या उस पर हमें किस तरीके से अप्रोच करना चाहिए, क्या वहाँ हमें एडमिशन मिल पाएगा भी या नहीं। तो उस लिहाज से ये जो क्वेरीज़ हैं, और क्योंकि उत्तराखंड में घोड़ाखाल का जो स्कूल है ये एक जाना माना sainik school है, इस लिहाज से इसकी कट ऑफ आपके साथ शेयर करना लाजमी है। जैसा कि मैंने आपको बताया, हम पिछले साल की जो कट ऑफ है उसको एक तरीके से मार्क करते हुए ये समझेंगे कि इस बार की कट ऑफ कितनी जानी चाहिए और आप लोग इसमें जो एडमिशन लेना चाहते हैं उनको किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। सबसे पहले देखते हैं sainik school के राउंड वन में जो Class 6 की कट ऑफ रही थी उसका क्या रुझान रहा था पिछले साल, और उस, उसके बाद आपको एक आइडिया मिल जाएगा, एक एस्टिमेशन मिल जाएगा। यहाँ पर हम होम स्टेट की बात कर रहे हैं। होम स्टेट में अगर मैं बॉयज़ की कैटेगरी में देखूं और बॉयज़ में भी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में, मान लीजिए सबसे पहले मैं डिफेंस कैटेगरी में देखता हूं। डिफेंस कैटेगरी में जो सिलेक्शन हुआ है उसमें कट ऑफ है 262, जो कि कट ऑफ के लिहाज से भी काफ़ी हाई है। 300 का जो पेपर होता है उसमें 262 अगर कट ऑफ जाती है, इसका मतलब for the admission in Sainik School Ghorakhal you need more than 262 marks. और ये पिछले साल की बात थी। अगर मैं इस साल की बात करूं तो इस साल तो पेपर कंपैरेटिवली और इजी आया है, तो इस साल इसकी कट ऑफ और high, maybe 5 to 6 numbers high जाने की संभावना है। अलग अलग कैटेगरी में आप यहाँ पर प्लस फाइव मान करके चलिएगा कम से कम, ठीक है। तो 262 ये रही थी डिफेंस में, और जिस बच्चे का लास्ट जो सिलेक्शन हुआ है डिफेंस कैटेगरी में उसकी अगर मैं ऑल इंडिया रैंक की बात करूं तो 1284 ओवरऑल ऑल इंडिया में रैंकिंग 1000 से भी ऊपर थी। और लेकिन क्योंकि ये होम है पहली बात, तो अपने आप कई सारे जो बैरियर्स हैं वो ख़त्म हो जाते हैं होम स्टेट वालों में, फिर डिफेंस कैटेगरी में क्योंकि बच्चा यहाँ पर उत्तराखंड का ही होगा और डिफेंस कैटेगरी का होगा, इसलिए उसका सिलेक्शन हो गया। मगर मार्क्स में आप देखिएगा बहुत ज़्यादा मार्क्स हैं। Similarly, if I talk about a defense category girl, then 279 is the cutoff mark, which is much higher than the boys. इसका मतलब है कि गर्ल्स को लेकर के आप और ज़्यादा एस्टिमेट लगा सकते हैं। ये डिपेंड करता है नंबर ऑफ सीट्स को लेकर के भी। तो नंबर ऑफ सीट्स घोड़ाखाल में कितनी है, क्या रही हैं, ये सब हमारे पिछले वीडियो में जो कि ई काउंसलिंग से रिलेटेड था, बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, उसमें भी आप देख करके चेक कर सकते हैं।
गर्ल्स की जो ऑल इंडिया रैंक इसमें सिलेक्शन हुआ था आखिरी 113 रही थी। तो इसी तरीके से बाकी कैटेगरीज भी हैं जो कि आप देख सकते हैं। If I talk about OBC category for the home state, तो यहाँ पर कट ऑफ गई है 213, जो कि डिफेंस कैटेगरी से काफ़ी नीचे गई है। तो ओबीसी कैटेगरी में कम कट ऑफ गई है और इसी हिसाब से उनकी ऑल इंडिया रैंक भी आपको पर नंबर रैंक में और ज़्यादा उछाल देखने को मिलता है। तो 213 जो काफ़ी कम है 262 से, ऑल इंडिया रैंकिंग भी उस हिसाब से प्रभावित है। 14,109 नंबर के बच्चे का ओबीसी कैटेगरी में sainik school घोड़ाखाल में सिलेक्शन हुआ है, just because he belongs to the home state that is Uttarakhand. यहाँ पर अगर मैं ओबीसी कैटेगरी में गर्ल्स की बात करूँ तो वैकेंसी थी, इसलिए 241 जो मार्क्स हैं उस पर हुआ है। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं गर्ल्स की बॉयज़ के कंपैरिजन में ज़्यादा कट ऑफ गई है और रैंकिंग इसी हिसाब से है। चलिए एससी कैटेगरी में अगर मैं बात करूं होम स्टेट बॉयज़ की तो 206 गई है cut off. So defence, OBC और एससी में धीरे धीरे आप देखते हैं कट ऑफ का मार्जिन कम होते जाता है। अगर मैं इसे आज के समय के, आज के सिनेरियो की बात करूं, 210 प्लस मार्क्स एटलीस्ट होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपने एक ईजी पेपर सॉल्व किया है। लेकिन साथ ही साथ आप नंबर ऑफ सीट्स को भी अगर इवेल्युएट करेंगे तो उस हिसाब से भी आपको यहाँ पर कुछ नंबरों का और इजाफा देखने को मिलेगा। ओके, तो 206 मार्क्स यहाँ पर गर्ल्स के लिए फिर से 231 मार्क्स। इसी तरीके से एसटी कैटेगरी में 232 मार्क्स आपको देखने को मिले हैं और जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी है उसमें 263 marks, just one number more than the defence category. आप जानते हैं एससी, एसटी और ओबीसी तीनों ही कैटेगरी के रिजर्वेशन को हटा देने के बाद एक तरीके से जो सीट्स बचती हैं, कहने का मतलब है कि आप एससी, एसटी और ओबीसी को अलॉटेड सीट्स को दे दीजिए, उसके बाद जो नंबर ऑफ सीट्स बचती हैं उसके 25% डिफेंस के लिए अलॉट होती हैं और उसके बाद जो सीट बचती हैं वो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए बचती हैं। तो इस लिहाज से डिफेंस और अनरिजर्व कैटेगरी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिला है। कहने का मतलब है कि if you are belonging to a home state and if you are a defence category student, then also you need to score very high marks in order to get admission in the Sainik School Ghorakhal. और वहाँ पर भी आपको प्लस फाइव के हिसाब से इसको देख के चलना होगा। मैं तो ये कहता हूँ कि 270 के आसपास जा सकती है ओवरऑल, अगर आप जनरली बॉयज़ की कट ऑफ की बात करें तो। If you are scoring 270 or 270 plus marks and if you belong to the home state, then in any category you have a definite chance of getting admission. ये बात ज़रूर ध्यान में रखिएगा। As far as the girls marks is concern, तो इसमें आप 275 टू 280 का भी स्कोर देख सकते हैं बेस्ड ऑन the paper और नंबर ऑफ सीट्स के हिसाब से भी। We need to check, ये शायद आ, हमने पहले से देख लेना चाहिए था कि घोड़ाखाल में क्या गर्ल्स की इस बार वैकेंसी कोई है या नहीं। तो आपको पर्टिकुलरली जो हमने ई काउंसलिंग की पिछली वीडियो दी है उसमें sainik school घोड़ाखाल को देख करके वहाँ गर्ल्स की कितनी वैकेंसीज हैं और बॉयज़ की कितनी वैकेंसीज हैं होम स्टेट के तौर पर, वो ज़रूर चेक कर लीजिएगा। कहीं कहीं गर्ल्स की जो वैकेंसीज हैं Class 6 तो नहीं, लेकिन Class 9 को लेकर के सिर्फ एक वैकेंसी कहीं कहीं पर हमने देखने को मिली थी, तो उस लिहाज से बहुत सारी सीटें ऑलरेडी अनअवेलेबल हो जाती हैं। तो if you want to get into the Ghorakhal Sainik School, then you have to first check the e counselling video of ours, जिसमें आपको sainik school घोड़ाखाल में total number of vacancies category wise दिख जाएंगी। उन कैटेगरी वाइज वैकेंसीज को एनालिसिस करने के बाद आपको ये देखना होगा कि क्या आपकी कैटेगरी में कोई सीट्स अवेलेबल हैं या नहीं, और अगर नंबर ऑफ सीट्स एक से ज़्यादा हैं तब आपको इस कट ऑफ मार्जिन को भी क्रॉस करना होगा। Then you can say that the chances of your admission are more likely. Okay, तो ये तो होम स्टेट की बात थी और Class 6 को लेकर के हम ये सब डिस्कशन कर रहे थे। अब अगर मैं बात करूं Class 6 के ही एडमिशन को लेकर के और अदर स्टेट की बात करूं तो ये राउंड 1 के आंकड़े हैं। अभी मैं आपको ये भी समझा दूं कि राउंड 2 और राउंड 3 में भी जो कट ऑफ है वो धीरे-धीरे आपको हल्की स्लाइटली इन योर रेंज आती हुई दिखेगी। राउंड 1 दरअसल सबसे ज़्यादा कट ऑफ वाला राउंड रहता है, उस लिहाज से हमने यहाँ पर चीज़ों को बताया है ताकि आपको एक क्लियर पिक्चर मिल जाए। आप कहें कि अगर 270 मार्क्स आ रहे हैं तो मैं देख सकता हूँ घोड़ाखाल को एज एन एडमिशन अपॉर्चुनिटी। अगर मेरे 250, 240 के करीब मार्क्स आ रहे हैं और मैं अगर अनरिजर्व कैटेगरी से हूँ सपोज, तो मुझे फिर घोड़ाखाल के अलावा किसी और स्कूल पे भी ध्यान देना चाहिए, या फिर मैं उसे अप्लाई तो करूँ as a good Sainik school, but मैं अदर ऑप्शंस को भी टटोलूँ जहाँ पर मेरे ज़्यादा चांसेस हैं सिलेक्शन गेन करने के। अदर स्टेट्स के तौर पर अगर मैं देखूं तो ओबीसी कैटेगरी में जो बॉयज़ की कट ऑफ गई है वो गई है 272, which is very much. अगर आप पीछे देख रहे थे, मैं जब डिफेंस कैटेगरी की बात कर रहा था 262 गई थी, होम वाली कैटेगरी में 263 गई थी। द हाईएस्ट मार्क जो गए थे वो 263 थे राउंड 1 में, जबकि अदर कैटेगरी में देखिए आप यहाँ पर हाईएस्ट मार्क्स गए हैं 278। तो किसी भी सिनेरियो में आपको यहाँ पर भी समझ में आ चुका होगा कि अदर स्टेट के हिसाब से जब आप एडमिशन गेन करना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिलता है, उसके लिए आपको ज़्यादा मार्क्स की आवश्यकता है। तो कोई भी बच्चे अगर sainik school घोड़ाखाल में, जो कि उत्तराखंड से बिलोंग नहीं करते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं तो उन्हें इन कैटेगरी के हिसाब से जो कि पिछले साल की हैं, इसमें प्लस फाइव का इजाफा करते हुए अपने मार्क्स को ऑब्टेन करना ज़रूरी है। अपने क्वेश्चन पेपर को मिलाइए और उसमें देखिए आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो ओबीसी कैटेगरी में अदर स्टेट में 272 कट ऑफ गई है और जिस बच्चे की लास्ट नंबर लगा उसकी रैंक थी 392 और गर्ल्स में गई है ये 285, very much more than the boys. हमेशा गर्ल्स की कट ऑफ आपको ज़्यादा मिलती हुई दिखेगी बिकॉज नंबर ऑफ सीट्स कम है उनकी, और दूसरी बात यह है कि वहाँ पर ज़्यादा कंपटीशन अल्टीमेटली हो ही जाता है। तो जिस लड़की ने ऑल इंडिया 31 रैंक हासिल की थी, यानी कि आप समझ सकते हैं इतने सारे बच्चों में जो 31 रैंक ला रही है उसका क्या लेवल रहा होगा, उसे sainik school में एडमिशन मिला है, वो भी लास्ट मार्जिन यानी कि कट ऑफ के मार्जिन पर।
यानी कि जिन बच्चियों का ज़्यादा सिलेक्शन होने की संभावना थी वो बच्चियां इस पूरे मार्क्स से बहुत आगे निकल गई थी। तो ऑलमोस्ट आपके 80 टू 90% मार्क्स आने ज़रूरी हैं if you are a girl and belonging to the other state and you want to get admission in the Sainik School Ghorakhal. उसके बाद ये जो बच्चे थे ये बिहार की कैटेगरी से हमने देखने को मिला था। इसी तरीके से अनरिजर्व कैटेगरी में भी 274 कट ऑफ गई है, जो कि ओबीसी की कैटेगरी से जस्ट 2 नंबर्स हाई है। गर्ल्स के लिए अनरिजर्व कैटेगरी में कोई सीट अवेलेबल ना होने की वजह से ब्लैंक है। हो सकता है इस साल यहाँ बहुत सारे ब्लैंक रह जाएं, that you need to check from the e counselling video. वहाँ पर हमने घोड़ाखाल की भी स्पेशल जो होगी उसको आपके सामने जो शीट है, नोटिफिकेशन है, वहाँ से प्रोवाइड करके बताया हुआ है। अगली जो दिल्ली एनसीटी से सिलेक्शन हुआ है अदर ओबीसी में वो है 258 मार्क्स का। स्टेट वाइज इसको आपने एनालिसिस करना है, हर एक स्टेट के लिहाज से या फिर जितने बच्चों का सिलेक्शन हुआ उनको स्टेट की कैटेगरी में अलग अलग बांट दिया गया। मान लीजिए किसी 5 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है sainik school घोड़ाखाल के लिए, इन 5 बच्चों में ये पांचों अदर स्टेट के हैं मान लीजिए, और अदर स्टेट के जो बच्चे हैं इनमें से पांचों को हो सकता है ये पांचों एक ही स्टेट के हों, तब तो फिर जो सबसे आखिरी पायदान पर है वो उस स्टेट की कट ऑफ वाला बच्चा हो गया। लेकिन अगर ये पांचों डिफरेंट स्टेट के हैं मान लीजिए, तो मान लीजिए कोई दिल्ली का है, कोई बिहार का है, कोई तमिलनाडु का है, कोई महाराष्ट्र का है और कोई उड़ीसा का है। तो पांचों बच्चों को एक कट ऑफ के हिसाब से बिहार से किस बच्चे का सिलेक्शन हुआ, लास्ट मार्क्स वाला कट ऑफ क्या रहा उसका, इसी तरीके से स्टेट वाइज उसको डिस्ट्रीब्यूट करके बताया गया है। तो यहाँ पर जितने बच्चों का सिलेक्शन हुआ है उसमें ओबीसी कैटेगरी में बिहार से सेलेक्ट होने वाले बच्चे की मार्क्स थे 272, ओबीसी कैटेगरी में दूसरी सीट जो दिल्ली एनसीटी से सेलेक्ट होने वाले बच्चे को मिली वो थे 258 मार्क्स की। एंड डिफेंस कैटेगरी में हरियाणा से सिलेक्शन हुआ है और वो गर्ल्स का है, डिफेंस कैटेगरी में सीट बची होगी, 258 मार्क्स हैं। बॉयज़ की कैटेगरी में कोई सीट नहीं थी। Same goes with the Jammu and Kashmir से अनरिजर्व, झारखंड से अनरिजर्व, दो बच्चों को एडमिशन मिला है अनरिजर्व कैटेगरी में, एक है जम्मू कश्मीर से, एक है झारखंड से। सबसे ज़्यादा मार्क्स 278 लाया जम्मू कश्मीर वाला बच्चा, फिर 274 मार्क्स लेके आया था झारखंड वाला बच्चा, तो उस लिहाज से उनको आ, मिली है यहाँ पर सीट sainik school घोड़ाखाल के लिए। अब आप कह सकते हैं इसके बीच में जो मार्क्स लेके आए थे उन्हें क्यों नहीं एडमिशन मिला। सो या तो उन्होंने इसके लिए अप्लाई नहीं किया होगा या ई काउंसलिंग प्रोसेस के दौरान उन्होंने किसी और स्कूल को चूज़ कर लिया होगा। ये भी बहुत सारा फैक्टर इसमें रहता है। बट आपको एक आइडिया मिल चुका है कि if you are other school candidate then you need to secure at least around 280 marks in your examination for class sixth, तब आप राउंड वन में क्लियर हो सकते हैं। अगर 260 से टू सॉरी 280 से 270 के बीच में आपके मार्क्स हैं और आप अदर स्टेट के हैं तो आप फिर राउंड टू में हो सकता है कि आप इसको क्लियर कर जाएं। ये घोड़ाखाल में आपको Class 6 के एडमिशन के तौर पर देखने को मिला था। फिर बाकी सारे राज्यों से भी बच्चों का एडमिशन हुआ होगा क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स ज़्यादा रही होंगी। लद्दाख से अदर में एसटी कैटेगरी में हुआ था सिलेक्शन, बॉयज़ की कोई सीट नहीं, गर्ल्स की जो सीट थी उसमें जो लद्दाख से बच्ची सेलेक्ट हुई है उसके 233 मार्क्स थे and this will be the cut off for the ST girls category.
ये अगले साल, अगर मैं इस साल की बात करूं तो 233 की रेंज में पिछले साल कट ऑफ रही थी। इस साल आपको देखना होगा क्या गर्ल्स के लिए कोई सीट अवेलेबल है। अगर एक ही सीट अवेलेबल है तो फिर कट थ्रोट वहाँ पर कंपटीशन होगा। आपको मैं 250 प्लस अगर आते हैं तभी यहाँ पर सिलेक्शन की गारंटी दे सकता हूँ। अदरवाइज़ बहुत सारी सीट्स हैं, मान लीजिए एक से ज़्यादा सीट्स अवेलेबल हैं तो आपके एटलीस्ट 240 टू 245 मार्क्स आने ही चाहिए। इसी तरीके से ओबीसी कैटेगरी में आपको यहाँ पर एक, दो, तीन सिलेक्शन दिख रहे हैं और पहला है मध्य प्रदेश से, दूसरा है मणिपुर से, तीसरा है राजस्थान से। इनके नंबर हैं 254, 253 और फिर 254। तो दो 254 वाले ही हैं, उनकी ऑल इंडिया रैंक अलग अलग आई है बेस्ड ऑन वेरियस फैक्टर। जब नंबर सेम आ जाते हैं तो अलग अलग फैक्टर्स के हिसाब से ऑल इंडिया रैंक बनती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 254 is the cut off mark for the OBC category student in the other state category. और 254 अगर मैं पीछे देखूं तो ओबीसी कैटेगरी में अदर स्टेट में बिहार से 272 वाले बच्चे थे, 258 वाले बच्चे भी थे। तो यहाँ पर 272 मैक्सिमम रहा है ओबीसी में। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बच्चे अदर स्टेट के ओबीसी कैटेगरी से सेलेक्ट हुए हैं और उसमें 272 हाईएस्ट रहा है। तो इसका मतलब इस बार आपको 280 तो लाने ही होंगे। अगर मैं एससी कैटेगरी की बात करूं तो यहाँ पर एक, दो, तीन, तीन बच्चे इस वाली स्लाइड में हमें दिख रहे हैं और यहाँ पर नहीं है, तो तीन सीट टोटल रही होंगी एससी कैटेगरी की। उन तीन सीटों में अदर के लिए तीन सीटें रही होंगी। अदर में आपको 222, 223 और अच्छा यहाँ पर ये गर्ल्स के लिए, सो दो ही रही बॉयज़ के लिए। 222 और 223 के स्कोर के आसपास देखने को मिला था, यानी कि इस बार आपको 230 प्लस मार्क्स तो एटलीस्ट चाहिए ही चाहिए अगर आप एससी कम्युनिटी के हैं, अदर स्टेट के हैं और आपको घोड़ाखाल में एडमिशन चाहिए तो। ओबीसी की बात कर ली, एससी की बात कर ली, यहाँ पर एसटी के लिए 219 देखने को मिल रही है। अदर डिफेंस में यहाँ पर 283 भी है और अदर डिफेंस में यहाँ पर कोई नहीं है बॉयज़ के लिए। मैं बॉयज़ के लेवल पर भी देख रहा हूँ, ओके, और अनरिजर्व के लिए इस प्रकार से है। तो कुल मिलाकर के हमें क्या समझ में आया, अदर स्टेट में अगर मैं बात करता हूँ सबसे पहले जनरल कैटेगरी या अनरिजर्व कैटेगरी की और उसमें भी बॉयज़ की, चलिए चेक करते हैं। कैसे चेक करते हैं उसको देखते हैं। General category, unreserved category boys, ठीक है, 274 पहला मिला मुझे। Other unreserved, other unreserved 278, 274, सो 278 है भाई अभी तक का हाईएस्ट नंबर। फिर क्या अदर कैटेगरी में जनरल में किसी का सिलेक्शन हुआ है?
अनरिजर्व्ड में अदर में 273 है एक, तो टोटल एक, दो, तीन, चार, चार सीट्स बॉयज़ की फिल की गई हैं अदर स्टेट से और Class 6 admission in Ghorakhal. और इन चार सीटों में क्रमशः जो नंबर हैं 278, 274, 274 और 273, यानी कि 273 से लेकर के 278 के बीच के नंबर आए हैं। पिछले साल अगर आप अनरिजर्व्ड कैटेगरी के बच्चे थे, अदर स्टेट से बिलोंग करते थे, Class 6 में पढ़ एडमिशन चाहिए था sainik school घोड़ाखाल में, तो आपके मार्क्स या तो 273 या 278 इनके बीच में आने चाहिए थे। इस बार के सिलेक्शन के लिए मैं बात कर रहा हूँ, आपके मार्क्स 285 से लेकर के 290 के बीच में भी हो सक हों तभी आपके सिलेक्शन की गुंजाइश है। अब ये सब तब था जब 1, 2, 3 और 4 सीटें अवेलेबल थी sainik school घोड़ाखाल को लेकर के। आपके लिए टास्क एक हो गया है, अदरवाइज हमें ही ये प्रेजेंट करना चाहिए था, लेकिन टास्क ये है, you need to find out how many seats are available for boys of other state category. कितनी सीट अवेलेबल हैं बॉयज़ के लिए अदर स्टेट की कैटेगरी से, ये आपको पता करना होगा। Let me check Ghorakhal में कितनी सीट्स हैं। अगर मैं इसी को फिर दूसरे तरीके से देखूं, अदर स्टेट के बच्चों में अगर आप ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तब आपको कितने मार्क्स देखने चाहिए। तो यहाँ पर है अदर ओबीसी में एक बॉयज़ में मिला है 272, एक 258, उसके अलावा 254, 253, 254, 1 2 3 4 5, 5 seats are filled for the OBC candidate. 5 सीटें हैं जो कि ओबीसी कैंडिडेट के लिए केस से भरी जानी थी। इसमें मार्क्स अगर मैं देखूं हाईएस्ट 272 गए हैं और जो मिनिमम रहे हैं 258 यहाँ पर है और 253 गए हैं। तो 272 से 253 की रेंज में 5 बच्चों का एडमिशन हुआ है अलग अलग स्टेट से, कोई बिहार से है, कोई हरियाणा से है, कोई अदर स्टेट से है। आज के समय में sainik school में अगर आप ओबीसी कैटेगरी के हैं और नंबर ऑफ सीट्स अगर यही रहती हैं तो आपके मार्क्स आने चाहिए एटलीस्ट 285 से लेकर के 270 की कैटेगरी में।
Then you are very sure about getting admission into the Sainik School Ghorakhal. ठीक है, इसी तरीके से आप डिफेंस कैटेगरी में भी देख सकते हैं, इसी तरीके से आप एससी कैटेगरी में भी देख सकते हैं, इसी तरीके से आप एसटी कैटेगरी में भी देख सकते हैं। कुल मिलाकर के ये जानकारी थी Class 6 में घोड़ाखाल में एडमिशन लेने के लिए आपको कितने नंबर एटलीस्ट चाहिए अपनी कैटेगरी के लिहाज से, और उसको हमने सिर्फ पिछले साल की जो कट ऑफ थी उससे कंपेयर करके आपको समझा दिया था और एक अनुमान आपको लग जाएगा अपनी कैटेगरी के लिए कि आपको कितनी नंबर ऑफ सीट्स चाहिए। यहाँ पर मेरे पास एक मैट्रिक है, उसमें मैं sainik school घोड़ाखाल की सीट्स देखता हूँ। तो Class 6 में होम कैटेगरी में आपको सीट्स मिलती हैं। If I talk about class 6 home category, तो यहीं पर मैं आपको बता देता हूँ, Sainik School घोड़ाखाल में एससी के लिए सीट्स हैं 6, ओके, और एसटी के लिए हैं 3, and if I talk about OBC तो 12 सीट्स हैं Class 6 में इस बार। ये टेंटेटिव लिस्ट के हिसाब से है जो कि sainik school ने ही रिलीज़ की है। और डिफेंस के लिए हैं 5 सीट्स, और ये मैं होम स्टेट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। एंड जनरल कैटेगरी के लिए हैं 16 सीट्स होम ये है। और अगर मैं बात करूं अदर, Class 6 में अदर स्टेट के लिए कितनी सीट हैं sainik school घोड़ाखाल में, वो जाती हैं लगभग, let me see, okay, other states, और ये बॉयज़ का है बेटा, बॉयज़ के लिए होम स्टेट में अगर आप एससी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो टोटल 6 सीट्स अवेलेबल हैं और उसमें आपको फाइट करना है। अगर आप एसटी कम्युनिटी से हैं, उत्तराखंड से ही हैं और 6 क्लास में एडमिशन चाहते हैं, एज अ बॉय हैं आप, तो 3 सीट्स पे आपको फाइट करना है। ओबीसी वालों के लिए बेहतर विकल्प है, यहाँ पर 12 सीटें अवेलेबल हैं, जबकि डिफेंस वालों के लिए 5 और जनरल कैटेगरी के लिए 16 seats are available for class 6 boys home. Okay, अब मैं घोड़ाखाल स्कूल में आपको एक सेकेंड, let me सी, हम्म, तो घोड़ाखाल में आपको अदर स्टेट की मैं बताता हूँ नंबर ऑफ सीट्स। सबसे पहले तो आपको मिलेंगी इसी लिहाज से SC, ST, OBC, defence and then general. देखते हैं कहाँ कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। तो घोड़ाखाल में एससी के लिए 2, एसटी के लिए 1, 2, 1, 5, ओके, two eight. Total 18 seats are available here and total 42 seats are available here for boys. ये है इस बार की बॉयज़ की वैकेंसी अगर मैं बात करूं Class 6 की। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो एससी कैटेगरी में सिर्फ दो सीट्स अवेलेबल हैं भाइयों और बहनों, सिर्फ दो सीट्स और इतना इजी पेपर तो कट ऑफ जाएगी बहुत ज़्यादा हाई। एसटी कम्युनिटी के लिए अगर आप घोड़ाखाल के लिए फाइट कर रहे हैं अदर स्टेट से तो सिर्फ एक सीट अवेलेबल है। अब एसटी कम्युनिटी की अदर स्टेट्स में अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो 219 गई थी पिछली बार, एक बच्चे का सिलेक्शन हुआ है और यहाँ पर लड़की का है दूसरा वाला। सो 219 पिछले बार गई थी, तो इस बार आपकी कट ऑफ एटलीस्ट जैसा पेपर था और उस लिहाज से एक ही सीट अवेलेबल है, तो मैं कहना चाहूँगा 225 के आसपास रहनी चाहिए एसटी कम्युनिटी के लिए। ओबीसी के लिए सेम एज पाँच सीट हैं, डिफेंस के लिए दो ही सीट्स हैं, जनरल के लिए आठ ही सीट हैं। तो इस तरीके से आपको समझना होगा। पिछली बार देखिए आप ओबीसी में एक, दो, तीन सीट्स देख रहे थे अदर में जो कि फिल की गई हैं, और यहाँ पर चार, पाँच, पिछली बार भी पाँच सीट्स ही थी। ओबीसी के लिए मैंने आपको क्राइटेरिया बता ही दिया है, प्लस माइनस फाइव कर लीजिएगा पिछली बार के हिसाब से। कंपोजिशन ऑफ सीट्स कुछ इस तरीके से है, तो आपको क्या समझना है, Class 6 में अगर आप होम स्टेट से हैं और इनमें से जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, number of seats are these. SC community से बिलोंग करते हैं तो छः सीट्स हैं, एसटी से बिलोंग करते हैं तो तीन सीट्स हैं, ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो बारह सीट्स हैं, डिफेंस से बिलोंग करते हैं तो पाँच सीट हैं और जनरल से बिलोंग करते हैं तो सिक्सटीन सीट्स हैं। जहाँ सीट्स ज़्यादा हैं, बारह और सोलह कंपैरेटिवली ज़्यादा हैं छः, तीन या पाँच से, वहाँ पर आपको कट ऑफ में उतना ही रिलैक्सेशन मिल सकता है, क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स ज़्यादा है उतनी ही ज़्यादा वैरायटी ऑफ स्टूडेंट को वहाँ पर एडमिशन मिल सकता है। सिमिलरली बॉयज़ अदर की अगर मैं बात करूँ तो बहुत कम सीट्स हैं, जनरल के लिए आठ सीट हैं अदर में, इसके अलावा ओबीसी के लिए ही ज़्यादा सीट्स हैं, एससी एसटी और डिफेंस के लिए कम कम सीट्स हैं, तो वहाँ पर आपको टफ कंपटीशन देखने को मिलेगा अगर आप एक सर्टेन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जिसमें दो, एक या तीन सीट्स बची हैं और वहाँ आप पूरे देश के, भारत के जितने भी बच्चे हैं उन सबसे कॉम्पीट कर रहे हैं। देखिए ये बात तो रही थी बॉयज़ सीट्स की। अब अगर मैं गर्ल्स की सीट्स की बात करूँ तो उसे हमें कंपेयर करना होगा यहाँ पर। लेट मी सी, इसको इरेज करता हूँ और गर्ल्स की सीट पर अब हम फोकस करते हैं। चलिए गर्ल्स की सीट मैं आपको यहीं से बताता हूँ। घोड़ाखाल के लिए सबसे पहले class ninth, sorry class six की हम बात कर रहे हैं। Class 6 Ghorakhal school.
और ये है बेटा गर्ल्स की। गर्ल्स की सीट में होम में अगर मैं बात करूं और फिर मैं बात करूंगा अदर में, आपको पूरा पूरा पता चल जाएगा कि कितना कंपटीशन होने वाला है। तो here we go with the Ghorakhal Sainik School और यहाँ पर एक एक सीट है हर एक कैटेगरी में होम में, यानी कि S C, S T, O B C, defence और जनरल मिला करके S C, S T, O B C, then we go to defence and then the general. सभी में गर्ल्स के लिए बेटा सिर्फ एक सीट है, वो भी होम स्टेट में, यानी कि पूरा जितना हाईएस्ट कंपटीशन हो सकता है उतना कंपटीशन रहेगा। पिछले बार की कट ऑफ से आप प्लस फाइव मान करके चलिए और एक एक ही सीट है। अब आप कंपेयर करना होगा कि पिछली बार कितनी सीट्स थी। और अगर मैं अदर स्टेट की कैटेगरी की बात करूं तो घोड़ाखाल में अदर स्टेट में फिर से वही S C, S T, O B C और डिफेंस प्लस जनरल कैटेगरी में फिर से आपको सिर्फ एक एक सीट देखने को मिलती है। लेकिन जो यहाँ पर एक सीट अवेलेबल है होम स्टेट में, इसके मुकाबले जो अदर स्टेट में एक सीट्स अवेलेबल हैं, इन दोनों में आपको ज़्यादा कंपटीशन अदर स्टेट्स की सीट के लिए देखने को मिलेगा, क्योंकि सीट अवेलेबल है एक, कैंडिडेट्स पूरे भारत में एससी कम्युनिटी से जितने बच्चे होंगे, जितनी गर्ल्स होंगी, वो सब यहाँ पर कंपटीशन करेंगी, जबकि इस वाली एससी कम्युनिटी की सीट के लिए सिर्फ उत्तराखंड से जो गर्ल्स होंगी वही कॉम्पीट करेंगी। तो नंबर कम हो जाते हैं यहाँ पर अप्लाई करने वालों के और यहाँ पर अल्टीमेटली ज़्यादा हो सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कट ऑफ जा, जाती हुई दिखेगी। If you belong to other state and if you are girl and you belong to any of these categories, then the cut off is much higher than the estimated. ठीक है, तो पिछले बार के हिसाब से आपको उसी तरीके से यहाँ पर मेहनत करनी होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर मैं ओबीसी की बात करूँ तो 285 मार्क्स आए थे गर्ल्स के लिहाज से अगर मैं एडमिशन की बात करूँ, और 285 इन 300 मार्क्स पेपर बहुत ज़्यादा है। दूसरी जो आपको यहाँ पर ओबीसी में दिखती है कैटेगरी, वहाँ पर भी आपके 286 मार्क्स हैं, वो भी गर्ल कैटेगरी में। तो 286 और 285 इतने मार्क्स लाने वाली अदर स्टेट की गर्ल्स को यहाँ पर सफलता मिली थी। तो गर्ल्स के लिए थोड़ा ज़्यादा कॉम्पिटिशन है और नंबर ऑफ सीट्स की अवेलेबिलिटी भी सिर्फ एक एक ही है। जहाँ तक बॉयज़ की बात है वो मैंने आपको एक्सप्लेन करके बता दिया है। Now if you talk about class ninth cut off, और Class 9th में आपको उत्तराखंड से यानी कि होम स्टेट से कितने एडमिशन देखने को मिलते हैं, तो अगर मैं डिफेंस कैटेगरी की बात करूँ तो यहाँ पर एक सीट अवेलेबल होती हुई दिखती है और ये कट ऑफ है फिर अदर स्टेट की। तो डिफेंस के लिए 356 गई है out of 400, which is much higher. And boys all India rank थी 135 जिसने ये गेन की थी। यहाँ पर गर्ल्स की जो वैकेंसी है या गर्ल्स की जो एडमिशन है वो नहीं था पिछली बार, ठीक है।
उत्तराखंड से ओबीसी कैटेगरी में 318, एससी कैटेगरी में 316, एसटी कैटेगरी में 282 और अनरिजर्व कैटेगरी में 356 कट ऑफ गई है। यानी कि from 356 to 316 these are the marks जिसमें अलग अलग कैटेगरी में एडमिशन हुआ है। इस साल के लिए मैं आपको बता दूं, अगर सेम नंबर ऑफ सीट्स रहती तो 360 से लेकर के 330 के बीच में आपके मार्क्स आने ज़रूरी हैं out of 400, then you can say that there are chances of admission. अब अगर मैं Class 9th के लिए नंबर ऑफ सीट्स की बात करूं घोड़ाखाल स्कूल में, देखते हैं कितनी सीट्स हैं बॉयज़ के लिए होम कैटेगरी में। Sainik School GHORAKHAL में है 32638, 32638 और ये हैं SC, ST, OBC, defence and general category की सीट्स। होम Class 9th की यहाँ पर बात हो रही है and I am talking about boys admission. SC community से अगर आप हैं तो तीन सीट अवेलेबल हैं और तीन सीट में फाइट करना है, तो कम सीट है बेटा, ज़्यादा कंपटीशन होगा। एसटी कम्युनिटी से आप हैं तो सिर्फ दो सीट्स हैं, उन पर आपको फाइट करना है। ओबीसी वालों को सिक्स, डिफेंस वालों को तीन और जनरल वालों को आठ सीट पे फाइट करना है अगर वो होम स्टेट से हैं और Class 9th के लिए एडमिशन चाहते हैं। सिमिलरली अदर स्टेट्स के लिए अगर मैं बात करूं Class 9th के एडमिशन की, तो Sainik School GHORAKHAL में आपको नंबर ऑफ सीट्स दिखती हैं 11324, सो 11324 एससी, एसटी, ओबीसी, डिफेंस और जनरल कैटेगरी के लिए। अदर स्टेट में एक सीट अवेलेबल है बेटा एससी कम्युनिटी के लिए, जबकि होम स्टेट में तीन सीट्स अवेलेबल हैं। यहाँ पर अप्लाई करने वालों की संख्या कम होगी, सिर्फ उत्तराखंड के एससी कम्युनिटी के बच्चे कर सकते हैं, और यहाँ पर अप्लाई करने वालों की संख्या पूरे भारत की एससी कम्युनिटी से होगी। तो सिर्फ एक सीट है, बहुत मुश्किल रहेगा अगर आपके ज़्यादा मार्क्स नहीं आ रहे हैं तो। तो इसी तरीके से एसटी भी है, इसी तरीके से ओबीसी भी है, इसी तरीके से डिफेंस और जनरल भी है, जहाँ पर maximum number of seat general के लिए चार हैं, ओबीसी के लिए तीन है, बाकी डिफेंस के लिए दो हैं और एससी एसटी के लिए एक एक सीट है अदर स्टेट में। अब पिछले साल की एक बार देख लेते हैं स्थिति अदर स्टेट में क्या रही थी। अदर स्टेट में आपको एससी कम्युनिटी से देखने को मिली थी बेटा 344 की कट ऑफ लगभग, और अगर मैं कोई अन्य देखूं तो 320, ठीक है, 320 और 344 ये दो एडमिशन हुए हैं। 344 दो रहे थे पिछली बार, इस बार सीट है बेटा एक। पहली बात तो पेपर इजी आया है तो ऑलरेडी आप 10 मार्क्स आगे 354 में पहुंच गए, लेकिन सीट एक ही अवेलेबल है तो फिर ज़्यादा कट ऑफ जा सकती है, 360 भी जा सकती है for SC community to get into the admission of Sainik School Ghorakhal. उसी तरीके से अगर मैं डिफेंस के लेवल पे बात करूं तो number of seats I think available थी दो या तीन। घोड़ाखाल में डिफेंस कैटेगरी के लिए दो सीट्स थी। यहाँ पर मैं देख रहा हूँ डिफेंस पे एक और डिफेंस पे दो, तो पिछली बार की ही तरह था, दो सीट्स पिछली बार भी थी, 370 और 356 गई हैं, तो 370 से 356 के मार्क्स पिछले बार थे। इस बार आपको एटलीस्ट कहीं ना कहीं 380 टू 375 के बीच में मार्क्स लाने ज़रूरी हैं if you are belonging to defence category. Same goes with other OBC के लिए आ, चार सीट या एक सीट अवेलेबल है सिर्फ, 368 गई है, तो फिर से ओबीसी के लिए किसी भी स्थिति में आपको, अगर आप किसी भी कैटेगरी के हैं, अगर आपके मार्क्स आते हैं बेटा out of 400 370 plus, then you can see class ninth में एडमिशन घोड़ाखाल में, और अगर एक सीट वाले आप बच्चे हैं तो आपके 378 टू 380 मार्क्स तो आने ही आने चाहिए, तब आपको मिलेगा sainik school में एडमिशन। तो मैंने आपको बॉयज़ की सीट्स बता दी। गर्ल्स की सीट की बात करूं तो यहाँ पर पिछले साल तो कोई आंकड़ा उपलब्ध नहीं है। इस साल अगर मैं sainik school घोड़ाखाल में गर्ल्स की सीट की बात करूं तो zero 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 ही दिख रही हैं। ओके, तो गर्ल्स की सीट इस बार भी नहीं है, तो यहाँ पर गर्ल्स के लिए घोड़ाखाल में कोई वैकेंसी नहीं है। ओके, Class 9th में इस तरीके से रुझान रहेगा, Class 6 में इस तरीके से रुझान रहेगा। आपको इन एनी केस अगर मैं एक नंबर दे दूं, होम अदर सबका मिला करके एक नंबर आप ज़रूर ध्यान में रखिए। If you are belonging to home state then for class sixth आपके 360 की रेंज में मार्क्स होने चाहिए फॉर बॉयज़, और 365 टू 370 की रेंज में मार्क्स होने चाहिए फॉर गर्ल। अब आपकी कैटेगरी जो है उसके हिसाब से ये आगे पीछे समझ सकते हैं। अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो Class 6 के लिए बॉयज़ की कैटेगरी में आंकड़ा 370 चला जाएगा और गर्ल्स की कैटेगरी में 380 के लेवल पे ये आंकड़ा चला जाएगा। अगर मैं Class 9th की बात करूं तो ये आंकड़ा, अच्छा 260 होगा बेटा, सॉरी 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 360 नहीं होगा ये, ये 2, because 300 का तो पेपर ही होता है।
तो 260 बॉयज़ के लिए Class 6, 265 टू 270 गर्ल्स के लिए Class 6 home state. Other state से घोड़ाखाल में एडमिशन लेने के लिए 270 टू 280 आपके मार्क्स होने चाहिए, डिपेंडिंग रेस्पेक्टिवली बॉयज़ और गर्ल्स के हिसाब से। होम स्टेट में Class 9th में आप होते हैं तो तब आपके 370 और 380 के बीच के मार्क्स होने चाहिए और बॉय एंड गर्ल रेस्पेक्टिवली। और 9th में ही अगर आप हैं तो और अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो टू थ्री सेवेंटी फाइव से लेकर के 385 की रेंज में, और 390 हो तो और बढ़िया, बॉयज़ और गर्ल्स के मार्क्स होने चाहिए। ये है कुछ घोड़ाखाल के कट ऑफ को लेकर के रुझान। और अगर आप इस रेंज में आते हैं, यानी कि बहुत बढ़िया आपका प्रदर्शन रहा है इस एग्ज़ाम में, जो कि थोड़ा कंपैरेटिवली इजी पेपर था, तब आप उम्मीद कर सकते हैं कि आप sainik school GHORAKHAL में एडमिशन ले सकते हैं। मुझे लगता है कि आपको ये इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, कुछ आपको क्लियरेंस मिला होगा इसमें कि कितने मार्क्स पर कितनी कट ऑफ में आप क्लियर कर सकते हैं, और इन आंकड़ों की मदद से भी आप एक अनुमान लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये Class 6 और Class 9 को लेकर के थी। एक और ख़ास वीडियो हमारा जो कि Defence Officers Academy के गर्ल्स हॉस्टल का आपको टूर कराया गया है, कौन-कौन सी सुविधाएं हम गर्ल्स को यहाँ पर देते हैं एज अ हॉस्टल फैसिलिटी, और किस तरीके के इन्वायरमेंट में उन्हें पढ़ाई करने का मौका मिलता है, रहने का मौका मिलता है, उन सब की जानकारी आपको हमारे ही इस गर्ल्स हॉस्टल टूर वीडियो में देखने को मिलेंगी। So do check out if any girl want to enrol with the Defence Officers Academy, और आपको शंका है किसी भी प्रकार की, आपको जानकारी लेनी है कि कैसी व्यवस्था रहती है, ये सब कुछ आपको यहाँ मिलेगा। Suraj sir and his wife, यहाँ पर आप दोनों को देख सकते हैं किस तरीके से कंट्रीब्यूट करते हैं बच्चों की टोटल ग्रोथ में और उनकी देखभाल में। और अगर आपकी कुछ क्वेरीज हों तो आप इन नंबर पे भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। We are very happy to help you. उम्मीद करता हूँ आज के वीडियो में आपको ज़रूरी सूचनाओं के माध्यम से आगे की रणनीति तय करने में आ, मदद मिलेगी। और अगर आपके कुछ खास क्वेरीज हों तो ज़रूर कमेंट सेक्शन पे हमें बताएं, हम फिर आपकी उन समस्याओं का समाधान करने की कोशिश करेंगे। मिलेंगे फिर एक और नए वीडियो में जिसमें कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ आपकी नई समस्याओं का हम समाधान करेंगे। टिल देन, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। All the best, take care and bye bye.